Class one lecture number eight unit number eight materials की एक्सरसाइज को आज हमने स्टडी करना है। क्वेश्चन नंबर वन है बेसिकली एक्टिविटी है आपके पास। एक्टिविटी में उन्होंने टेबल दिया हुआ है। टेबल के टू कॉलम हैं column one column two column one में आपने उन थिंग्स के नेम लिखने हैं जो कि नेचुरल मटेरियल से मिलके बनी हैं और कॉलम बी में आपने ऐसी थिंग्स के नेम लिखने हैं जो कि मैन मेड मटेरियल से मिलके बनी हैं। तो इस साइड पे आपने कॉलम ए में नेचुरल मटेरियल से बने, बनी हुई अशिया के ऑब्जेक्ट्स के नेम लिखने हैं। नंबर वन पे है स्वेटर, पेंसिल, शूज़, नेकलेस। ये तमाम क्या है, नेचुरल मटेरियल से बनी हुई अशिया हैं। स्वेटर किससे मिलके बनता है? वूल से। पेंसिल जो है वो किससे? वुड से। और शूज़ चमड़े से, लेदर से, नेकलेस गोल्ड से। ये तमाम चीज़ें क्या हैं? नेचुरल मटेरियल हैं। तो नेचुरल मटेरियल से बनाई गई अशिया के नेम आपने इस साइड पे लिख दिए। दूसरी साइड पे आपने उन थिंग्स के नेम लिखने हैं जो कि मैन मेड मटेरियल से हैं। मैन मेड मटेरियल में आ जाता है वॉच, घड़ी, सीमेंट, ग्लास, टॉय। ये तमाम चीज़ें क्या हैं? मैन मेड मटेरियल से बनी हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है सम ऑब्जेक्ट्स या some materials are soft some are hard. कुछ मटेरियल सॉफ्ट होते हैं और कुछ हार्ड होते हैं। Draw a green circle around those which are made of soft material. ऐसी थिंग्स जो सॉफ्ट मटेरियल से मिलके बनी है उनके गिर्द आपने ग्रीन सर्कल लगा देना है and a red circle around those which are made of hard materials. और ऐसी थिंग्स जो हार्ड मटेरियल से मिलके बनी है उसके गिर्द आपने रेड सर्कल लगाना है। तो नीचे आपको फोर थिंग्स नज़र आ रही हैं, कुछ हार्ड मटेरियल से मिलके बनी है, कुछ सॉफ्ट से, लाइक पिलू, फ्लावर, ये क्या है? सॉफ्ट हैं दोनों। तो आपने इनके गिर्द जो है ग्रीन से सर्कल लगा देना है, दोनों सॉफ्ट मटेरियल से मिलके बनी हैं। ये दो हैं आपके पास टेबल एंड ब्रिक, मेज़ और ईंट, ये हार्ड मटेरियल से मिलके बनी है, इसके गिर्द आपने रेड से सर्कल कर देना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, ये भी आपके पास एक छोटी सी एक्टिविटी है। वो बता रहे हैं स्टेटमेंट के अंदर कि कुछ चीज़ें वाटर प्रूफ होती हैं, कुछ वाटर प्रूफ नहीं होती। तो जो वाटर प्रूफ है उनको आपने टिक करना है, जो वाटर प्रूफ नहीं है उनके आगे आपने क्रॉस कर देना है। वाटर प्रूफ क्या होती हैं? जो वाटर को जज़ब नहीं करती, अपने अंदर से गुजरने नहीं देती, और जो वाटर प्रूफ नहीं होती वो वाटर को जज़ब कर लेती हैं। अब ये आपके पास नीचे कुछ थिंग्स हैं, अब इनमें से टिक कर दें जो कि वाटर प्रूफ हैं। इसमें आ जाता है शॉपिंग बैग, प्लास्टिक का बना हुआ है, ये वाटर प्रूफ है। शूज़ जो कि चमड़े के बने हैं, लेदर के, ये भी क्या है? वाटर प्रूफ हैं। तो ये दोनों को आपने टिक कर देना है, these are water proof. और ये आपके पास जो क्लॉथ्स हैं डिफरेंट, ये क्या है? वाटर प्रूफ नहीं है, इनको आप क्या करेंगे? क्रॉस कर देंगे। नेक्स्ट है question number four, why do you think toys are made of plastic? आप क्यों सोचते हैं कि प्लास्टिक से ही टॉयज़ या खिलौने जो हैं वो बनने चाहिए? What would happen if they were made of glass? अगर ये ग्लास से बनेंगे तो क्या होगा? दो पार्ट हैं क्वेश्चन के। पार्ट वन में पूछ रहे हैं कि आप क्यों ऐसा थिंक करते हैं कि टॉयज़ जो हैं प्लास्टिक से बनने चाहिए, तो इसका आंसर है because they are safe, क्योंकि ये सेव होते हैं, टूटते नहीं हैं जल्दी, ठीक है।
पार्ट टू है what would happen if they were made of glass अगर ये ग्लास से मिलके बने हों, ठीक है, शीशे के हों खिलौने टॉयज़ तो क्या होगा? तो आंसर है इसका दे मे ब्रेक इजीली ये आसानी से टूट जाएंगे, ठीक है, इनके ब्रेकिंग के चांस जो हैं, टूटने के चांस क्या होंगे, ज़्यादा होंगे। तो ये आपने बेटा याद कर लेना है, होप सो कि आपको क्लियर हो गया होगा।